Welcome to automation and robotics YouTube channel. You are with Tech Talk with Lalitesh. So आज का जो हमारा बेसिकली टॉपिक है वो ये है कि मॉडिफाई टूल में एक्सटेंड टूल हम कैसे यूज करते हैं। सो प्रीवियस वीडियोज में मैंने आपको बताया था कि ट्रिम कमांड कैसे यूज करते हैं, तो उसका जस्ट अपोजिट होता है एक्सटेंड करना, यानी जो चीज़ ट्रिम की है उसको आपस में फिर से जोड़ना, कनेक्ट करना, तो कैसे करते हैं। सो, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें एंड शेयर करें। सो होप आपको मेरी सारी वीडियो पसंद आ रही होंगी, तो आगे के लिए भी लगातार मेरे चैनल से कनेक्ट रहिए, वीडियोस को वॉच करते रहिए। सो, आगे जो है एक्सटेंड कमांड है, तो वो कैसे यूज करते हैं उसके लिए सबसे पहले मैं आपको कुछ एक ऑब्जेक्ट एग्जाम्पल लेके बताता हूँ, सो दैट आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे मैंने यहाँ से क्या किया, सबसे पहले तो मैं स्किप कमांड पे जाऊंगा कमांड प्रॉम्प्ट से, मैंने यहाँ से एक लाइन ड्रॉ किया, जैसे ये लाइन ड्रॉ किया, राइट। उसके बाद मैं यहाँ से एक ये लाइन ड्रॉ किया एंड रैंडमली मैंने कुछ लाइनें एंटर करके यहाँ से ड्रॉ किया। मैं चाहता हूँ ये छोटी बड़ी लाइनें हैं, मैं चाहता हूँ ये सारी लाइनें बराबर की हो जाएं। तो बराबर की हो जाए मतलब किस तरह से होंगे, यानी एक्सटेंड करना। या तो आप ये कर सकते हैं पहला काम कि आप इनको ट्रिम कर सकते हैं। ट्रिम करने का मतलब क्या है कि आपको मैंने लास्ट वीडियो में बताया भी होगा कि ट्रिम कमांड कैसे काम करती है, कि आपको एक जंक्शन पॉइंट देना होगा कि कहाँ तक ट्रिम करना है, राइट। तो अगर मुझे ट्रिम करना है तो मैंने दो लाइन यहाँ से, जैसे एक यहाँ लगा लीजिए और एक यहाँ लगा लीजिए, इस तरीके से आप यूज कर लीजिए। तो ट्रिम के लिए क्या करना है, T R I M enter and एक बार और एंटर करना है, देन जो एक्स्ट्रा लाइन है आप यहाँ से ट्रिम कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से ट्रिम कमांड का यूज करके आप आ, बाकी लाइनें एक्स्ट्रा लाइन ट्रिम कर सकते हैं और ये दो वर्टिकल लाइनें हटा के बराबर कर सकते हैं। लेकिन नहीं, मैं चाहता हूँ, मैं ट्रिम नहीं करना चाहता, मैं चाहता हूँ लाइनें फिर भी बराबर हो जाए। तो कंट्रोल जेड से मैं वापस लेके आ रहा हूँ ये सारी चीज़ें। तो मैं चाहता हूँ कि दोनों साइड की लाइनें क्या हो जाएं, बराबर हो जाएं। तो ट्रिम कमांड का जो अपोजिट कमांड होता है एक्सटेंड कमांड होता है। एक्सटेंड का मतलब होता है जोड़ना। तो मैं क्या करूँगा, बढ़ाना, मतलब जोड़ना नहीं होता, बढ़ाना होता है। यानी आप कोई भी लाइनें, कहीं शॉर्ट लाइन पड़ रही है तो आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो मैं दो लाइनें ले लेता हूँ दोनों साइड में, एक मैंने यहाँ ड्रॉ किया और एक यहाँ ड्रॉ किया। तो एक्सटेंड कमांड के लिए बेसिकली आपको ध्यान ये देना है कि आपको लाइन कहाँ तक ले जाना है, आपको पहले वो रेफरेंस पॉइंट देना होगा। यानी आपको कोई भी ऑब्जेक्ट है एक्सटेंड करना है, कोई भी कमांड मतलब मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट है वो प्रॉपर कनेक्टेड नहीं है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, पहले रेफरेंस पॉइंट देना पड़ेगा कि कहाँ तक एक्सटेंड करना है। तो मैंने रेफरेंस के लिए दो लाइनें दोनों तरफ मैंने लेफ्ट एंड राइट में ड्रॉ की। अब मैं यूज करूंगा एक्सटेंड कमांड। तो एक्सटेंड कमांड होता है ई एक्स, जैसे ट्रिम का होता है टी आर, तो एक्सटेंड का होता है ई एक्स। देन एंटर करेंगे तो सबसे पहले ये पूछ रहा है कि आप सिलेक्ट ऑब्जेक्ट और सिलेक्ट ऑल, यानी आपको ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करना है। तो ऑब्जेक्ट वो ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करना है जहां तक आपको लाइनें लेके जाना है। तो मैं चाहता हूं कि ये तीनों जो लाइनें हैं ये मेरी कनेक्ट हो जाए यहाँ तक रेफरेंस। तो मैं रेफरेंस लाइन सेलेक्ट करूंगा, देन फिर क्या करूंगा, एंटर, राइट। उसके बाद मैं क्या कहाँ जाऊंगा, उस लाइन को सिलेक्ट करूंगा जिसको कि लेके जाना है, एक्सटेंड करना है। तो मैं यहाँ सिलेक्ट करूंगा तो आप देखेंगे एंटर की मतलब क्लिक किया सिर्फ तो ये कनेक्ट हो गई, और इसको यहाँ से ऊपर लेके गया और क्लिक किया तो कनेक्ट हो गई, और यहाँ तक लेके गया तो कनेक्ट, राइट, एंड एस्केप कर दीजिए। अब मैं चाहता हूँ ये वाला सेलेक्ट करके डिलीट कर दिए तो लाइनें बराबर हो गई, बिल्कुल एक्सटेंड हो गया। अब मैं चाहता हूँ इस साइड का पोर्शन जो है कनेक्ट हो जाए, एक्सटेंड हो जाए, तो ई एक्स। अब ऑब्जेक्ट वो सिलेक्ट करना है जहां तक लाइनें आपको एक्सटेंड करनी है। तो मेरे को ये सिलेक्ट किया और उसके बाद एंटर किया, देन उसके बाद मैं यहाँ से इस लाइन को सिलेक्ट किया और क्लिक किया, इसके ऊपर गया और क्लिक किया, इसके ऊपर गया और क्लिक किया। देन आप क्या करेंगे, ये जो वर्टिकल लाइन है ये सिलेक्ट करेंगे और डिलीट करेंगे तो मेरी लाइनें जो भी थी वो मेरी एक्सटेंड हो गई हैं, राइट। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। एल लाइन मैंने यहाँ से ड्रॉ किया, लाइन या कोई कोई भी ऑब्जेक्ट होगा, ये मैंने यहाँ से ड्रॉ किया और एल यहाँ से गई और ये मैंने ड्रॉ किया। अब मैं चाहता हूँ एक और ले लो कि जो एक्स्ट्रा लाइन है ट्रिम हो जाए, तो मैंने बताया था आपको trim command T R I M enter and again enter, तो ये सारी लाइनें मेरी क्या हो जाएंगी, डिलीट हो जाएंगे इस तरीके से, राइट। अब बाय द वे अगर गलती से ये लाइन डिलीट हो गई, अब मेरे को क्या करना है, एक तो कंट्रोल जेड ऑप्शन होता है, ऐसे जेड से ही देखो सारा आ गया, T R I M enter enter, then ये आपका डिलीट हो गया। अब गलती से बीच में अंदर से कोई भी एक लाइन कनेक्ट ये हो गई, जैसे डिलीट एस्केप किया, तो मैं चाहता हूँ कि ये लाइनें यहाँ तक जुड़ जाए, ये वाली लाइन। तो क्या करेंगे, एक्सटेंड पे जाएंगे, ई एक्स एंटर। अब वो रेफरेंस पॉइंट लेना है जहाँ तक लाइन ले जाना है, तो ये वाली लाइन सेलेक्ट कर लो, देन एंटर करेंगे और इस लाइन के ऊपर आप ले जाएंगे तो ये देखिए लाइन एक्सटेंड हो गई, कनेक्ट हो गई। इस तरीके से हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, एक्सटेंड कमांड यूज करते हैं, जो कि ट्रिम कमांड के लगभग अपोजिट ही होती है, ट्रिम कमांड के अपोजिट होती है। जहाँ ट्रिम होता है वहाँ एक्सटेंड होता है।
तो इस तरीके से एक्सटेंड कमांड का यूज होता है। आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, लर्न कर सकते हैं। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको कमांड क्लियर हुआ होगा। तो इसको आप प्रैक्टिस करिए। तो आगे की और भी कमांड्स हैं जो कि लगातार वीडियो को फॉलो करिए, वीडियो को वॉच करिए, चैनल को फॉलो करिए और सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलिएगा। So hope you are enjoying my videos. So thanks for watching my videos. Thank you.